हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Android में आप अपने मुवाइल फून के Bluetooth की कनेक्टिंग की प्रॉल्म को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको डीटेल में जान कर रही देने वालों तो चलिए आपे वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं देगी दोस्तो जब भी हम अपने मुवाइल फून के Bluetooth को किसी भी दूसरे डिवाइस की साथ जब कनेक्ट करते हैं तो हमारा Bluetooth जो है वो दूसरे डिवाइस की साथ कनेक्ट नहीं हो बाता है तो इस Bluetooth की कनेक्टिंग की प्रावलम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है Bluetooth को बंद करना है और अब आपको जो हैना अपने मुवाइल फून की नेटवर्क सेटिंग को रिसेट करना है तो आपको नीचे की साइट एक option शो हो जाएगा यह वाला सबसे उपर का रिसेट वाइफाई मुवाइल एन Bluetooth का इसे टाप करना है तो आप इस पेज में यह जो तीन सेटिंग देख रहे हैं वाइफाई, मुबाइल डेटा, ब्लुथूथ यह तीनों सेटिंग आपकी मुवाइल फून की नेटवर्क सेटिंग के साथ रिसेट हो जाती है आपको नीचे की साथ यह रिसेट सेटिंग का ऑपशन टाप करना है अब आपको इस चोटे से पेज में ओके का बटन टाप करना है तो आपको जो नीचे यहां पर लिखाओ आजागा यह देखिए नेटवर्क सेटिंग है बिन रिसेट इस तरह की साथ आपको ना मुवाइल फून की नेटवर्क सेटिंग को रिसेट करना है जिससे आपके ब्लुतूथ की जो कनेक्टिंग की प्रॉलम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी ठीक है अगर कोई problem आ जाती है तो वो problem जोड़ हो जाती है mobile phone को reboot करने से ठीक है अब दोस्तों अगला process आपको करना है कि आपको अपने mobile phone के API setting को आपको reset करना है ठीक है mobile phone के API setting को reset करने के लिए आपको mobile phone का setting page open कर लेना है setting page open करेंगे इसमा आपको यह sim card and mobile network पे टैब करना है, इसके अगले page माँ आपको अपनी sim select करने है, इसके अगले page मा आपको नीचे access point name पे टैब करना है, इसके अगले page मा आपका APN का page मिलता है, इसके आपको नीचे reset पे tap करना है, नीचे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है यह देखे रिसे डिफॉल्ट एपिन सेटिंग इस तरह किसा आपको आपको मुवाइल फोन की एपिन सेटिंग को रिसेट करना है जिससे आपके ब्लुटूथ की कनेक्टिंग की प्रॉलम सॉल्व हो जाएगी अब दोस्तों अगला प्रोसेस यह करना है आपको अपने मुवाइल फोन का सॉफट एर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफट एर का अपडेट आता है हम उसे अपडेट नहीं करते है या फिर कभी फोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है तो मु सबसे उपर एंबाउट phone के सामने अगर इस तरीके का यह update का बटन दिखाई देता है ताब को इसह टाप करना है इस से आपको फौन का सॉफ्टेर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके ब्लूतूत की कनेक्टिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी अब दूस्तों अगला प्रोसेस एक करना है कि मुवाइल फोन को रिसेट करना है मुवाइल फोन को रिसेट आपको तब करना है जब मेरे बताय हुए पिछले इसे टैप करना है, आपको factory reset के इस page में सबसे नीचे result data पे टैप करना है, इससे आपका phone reset हो जाएगा और आपके Bluetooth की connecting की problem solve हो जाएगी, लेकिन आपको phone को reset करने से बहले दो बातों का ध्यान रखना है, पहले आपके phone में जितना भी data, सारा data आपके इसी दूसरे phone में transfer कर लीजिए, या उसका backup ले लीजिए, दूसरी बात ध्यान रखने है, आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करना है, यह दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको phone को reset करना है, तो मेरे बताएवे सारे process आपको यूज़ करने से आपके Bluetooth की connecting की problem solve हो जाएगी, अगर मेरे पताएवे सारे process यूज़ करने के बाद भी आपकी problem solve नहीं होती है, तो आपको करना है, देखिए आपके mobile phone का service center है, अपने mobile phone के service center चले जाना है, यह एक last option बसता है, ठीकिए न?